आरपीएफ कांस्टेबल की जो नोटिस है वो एक्टिवेट होने वाली है, लेकिन अभी क्लियर नहीं हुआ है। इस भर्ती के बारे में हम यहाँ पे डिटेल्स बात करेंगे कि ये सही है या गलत है। यदि आपको इस वैकेंसी के बारे में जानकारी है तो हमें आप कमेंट कर सकते हैं इसी वीडियो के नीचे। फिलहाल हम इसी के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। जो ये नोटिस है फिलहाल पिछले ईयर की नोटिस है, जिसमें यहाँ पे आपको जानकारी प्रोवाइड की गई है। अभी ये दावा किया जा रहा है कि आरपीएफ की जो कांस्टेबल की भर्ती है वो एक्टिवेट होने वाली है लगभग दो या तीन महीने के अंदर। तो चलिए यहाँ पे उसी के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की ओर से भर्ती जारी किया जाता है, जिसमें कांस्टेबल की पोस्ट के बारे में बताया जा रहा है कि ये भर्ती एक्टिवेट की जाएंगी। 2023 की ये भर्ती होगी। फिलहाल अभी जो डेट है वो निर्धारित नहीं हुआ है, ना ही नोटिफिकेशन इसका एक्टिवेट हुआ है, लेकिन ये बताया जा रहा है कि ये भर्ती जल्द से जल्द जारी होने वाली है। तो इसी के बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। इसमें दसवीं के क्वालिफिकेशन पे भर्ती अप्लाई किया जाता है। क्वालिफिकेशन आपकी जो मांगी जाती है बोर्ड के द्वारा या यूनिवर्सिटी के द्वारा या इंस्टीट्यूट के द्वारा। इसमें जो आपकी एज मांगी जाती है 18 से 25 वर्ष की उम्र होनी चाहिए इस भर्ती को अप्लाई करने के लिए। इसमें एज में रिलैक्सेशन यानी कि छूट भी दी जाती है। उन्हीं कैंडिडेट को एज में छूट मिलेगा जो एस सी एस टी में आते हैं या ओबीसी में आते हैं या पीडब्ल्यूडी या पीएच कैंडिडेट हैं। अब इसकी जो स्टार्टिंग डेट है गाइस अभी तक निर्धारित नहीं हुआ है, लेकिन बताया जा रहा है कि ये भर्ती जारी होने वाली है। दो से तीन महीने के भीतर में ये भर्ती एक्टिवेट हो जाएंगी। आवेदन करने की जो स्टार्टिंग डेट है अपडेट सुन है, अभी जारी नहीं हुआ है, ना इसकी लास्ट डेट अभी तक एक्टिवेट की गई है। सैलरी मिलने वाली है कांस्टेबल के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपीज़ प्रत्येक महीने की सैलरी है। लास्ट तक आपका सैलरी छप्पन हज़ार या आपका साठ हज़ार तक इसमें जा सकता है। इसके बाद इस भर्ती को अगर आप लोग आवेदन करेंगे तो ऑनलाइन के मेथड से इसमें आवेदन करेंगे। सभी स्टेट के कैंडिडेट इस भर्ती को अप्लाई कर सकते हैं। आरपीएफ की जो भर्ती जारी होगा तो इसमें सभी स्टेट के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आप चाहे मेल है या फीमेल है, सभी के लिए यह भर्ती जारी किया जाता है। फीमेल कैंडिडेट के लिए इसमें वरीयता भी दी जाती है, 40 परसेंट या कुछ ऐसा आपको वरीयता भी दी जाती है फीमेल कैंडिडेट के लिए, बट मेल कैंडिडेट के लिए कोई वरीयता नहीं दी जाती है। अब सभी कैंडिडेट को ऑनलाइन के मेथड से अप्लाई करना पड़ता है। इसमें ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके आरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप विजिट करेंगे, वहां से आप भर्ती को अप्लाई करेंगे। पिछली जो वैकेंसी जारी किया गया था आरपीएफ की, उसको मैंने अप्लाई करके दिखाया है। यदि वो वीडियो देखना चाहेंगे तो इसी वीडियो के नीचे उसका लिंक आपको मिल जाएगा, किस प्रकार से आवेदन किया जाएगा। जब इसका लिंक एक्टिवेट होगा तो आप वो वीडियो देखना चाहेंगे तो देख सकते हैं। अब इसमें जो आपका सिलेक्शन प्रक्रिया होने वाली होती है, सबसे पहले इसमें आपका रिटन एग्जाम लिया जाता है। इसके बाद आपके फिजिकल टेस्ट लिए जाते हैं। जब आपका रिटन एग्जाम क्वालिफाइड कर जाएंगे या एग्जाम आप क्वालिफाई कर जाएंगे तो आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा। इसके बाद आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। Then इसके बाद आपका इसमें कंप्लीट प्रोसेस होने के बाद आपको जॉब के लिए ज्वाइनिंग लेटर भेजा जाएगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आपको कहीं पे भी ऑल इंडिया में भेजा जा सकता है जॉब करने के लिए। अब गाइस जो नोटिस जारी किया गया है, पिछला ये नोटिस है, अभी प्रेजेंट टाइम में कोई नोटिस नहीं जारी की गई है, लेकिन बताया जा रहा है कि ये भर्ती जो जारी होगा दो से तीन महीने के अंदर ये भर्ती एक्टिवेट हो जाएंगी। तो जैसे इसका नया अपडेट आता है गाइस, हम आपको बताएंगे कि इसमें क्या क्या प्रक्रिया होने वाली है और नए नोटिफिकेशन में क्या क्या डिटेल्स चेंज हुआ है, क्या क्या इसमें कैसे आवेदन करना है, सभी जानकारियाँ आपको बताएंगे। फिलहाल गाइस जो डिटेल्स है, जो आरपीएफ की तरफ से नोटिस जारी किया गया है उसके बारे में हमने आपको यहाँ पे बता दिया है। यदि कोई समस्या होती है या इसके बारे में अगर आपको जानकारी है इस भर्ती के बारे में तो हमें आप कमेंट कर सकते हैं। बट गाइस मैं यही कहूँगा कि ये सूचना जो है अभी ठीक नहीं है, ये बिल्कुल फेक मुझे न्यूज़ लग रहा है। बट आगे देखिए होता क्या है, अगर जारी हो जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन मुझे जहाँ तक अंदाज़ है कि ये सूचना जो है वो गलत है। तो गाइस अगर आप लोग को भी जानकारी है इसके बारे में तो हमें आप कमेंट करके बताइएगा, यदि नहीं जानकारी है तो भी पर आप हमें बताइएगा। फिलहाल गाइस इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। कोई सवाल होता है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। एंड गाइस हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।